दोस्तों, बॉलीवुड की आन बान शान Shahrukh Khan, जिनकी फिल्म पठान हम सभी के बीच में रिलीज हो चुकी है। फाइनली दोस्तों, फिल्म को box office पर लगे हुए को आज पांचवा दिन स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि फिल्म अपने पांचवें दिन कितने करोड़ रुपए का कारोबार कर सकती है। तो चलिए दोस्तों, हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। उसके पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपके भाई की फैमिली काफ़ी जल्द दो लाख सब्सक्राइबर्स की हो जाएगी। तो दोस्तों, फटाफट सब्सक्राइब करके आपके भाई के चैनल को दो लाख की बड़ी सी फैमिली बना दीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। वेल फ्रेंड, अगर हम बात करें फिल्म पठान मूवी की, तो दोस्तों फिल्म को box office पर लगे हुए को आज पांचवा दिन स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों, जिसे कहो वही इस फिल्म की तारीफ करते हुए नहीं थक रहा। फिल्म ने दोस्तों टाइगर जिंदा है, वार मूवी और दोस्तों बड़ी बड़ी मूवीज का रिकॉर्ड तोड़ दिए, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन ताबड़तोड़ कलेक्शन करे और इस फिल्म के जो एडवांस बुकिंग और दोस्तों जो प्रिडिक्शन थे उन सभी के रिकॉर्ड भी तोड़ दिए हैं। जी हाँ, अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन की, तो फिल्म पठान ने अपने पहले ही दिन सत्तावन करोड़ नब्बे लाख रुपए का ताबड़तोड़ आंकड़ा पार कर दिया था। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे दिन उससे ज़्यादा कलेक्शन करा और दोस्तों कमाए सत्तर करोड़ पचास लाख रुपए। पर दोस्तों बात करें फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शन की, तो फिल्म पठान ने अपने तीसरे दिन उनचालीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने अपने चौथे दिन लगभग पचपन करोड़ सैंतालीस लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया और दोस्तों फिल्म पठान अपने पांचवें दिन अड़सठ करोड़ तेरह लाख रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी थी, जिसके चलते दोस्तों फिल्म पठान ने अपने पांच ही दिनों में इंडिया का नेट कलेक्शन करा दो सौ उननब्बे करोड़ रुपए। वहीं पर दोस्तों फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन रहा तीन सौ पंद्रह करोड़ रुपए और दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज यानी कि विदेशी मार्केट से कमाए लगभग अड़तीस करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है तीन सौ तिरपन करोड़ रुपए। तो दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट हमको देखने के लिए मिला ढाई सौ करोड़ रुपए और दोस्तों फिल्म ने वर्ल्ड वाइड मार्केट में तीन सौ तिरपन करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फिल्म पठान एक कितनी बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है। वैसे दोस्तों अगर आपने फिल्म पठान को देख लिया तो आपको मूवी कैसे लगी और दोस्तों आपने इस फिल्म को कितने स्टार रिव्यू दे, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता पिता का।